कि दे रहे इन अमड़ा सब का दिये यह वीडियो पच्छा मनाने ठीक हो गया मैं बेजू वाला यह आम रेस्ट है यह देख सकते बाई कैसे लगा हुआ है और फ्रेट मेंड करिए कि स्क्रूव गरा लगा के पूरा टाइट करा यह देखो स्क्रूव लगाया हुआ है कि पिछले वाले है कि अधर के अंधर अबने इसमें लाइटर भी लगा हुआ है चार्जिंग करने वाला कि यूजब केबल लगया थी इसके लिए चार्जिंग की डाटा केबल और फिर इसके साथ हुआ है यहां का फिट कर दिया है आम रिष्ट दोना साइड जोड़ दिये यह वायरिंग इसके आती है इसके अंदर अलग से लगानी पड़ती वायरिंग को जोड़के यह डाटे के वह लगा के अपने फॉन चार्ज करने के लिए यूज़ कर सकते हैं यहां स्कूरू करा है यह लंबी पेच के से टायट कर गया है जिस भाई को भी च मैं लेडी भी लगाऊंगा फ्रेंट के वह भी थोड़ी दिर में आपको दिखाता हूँ आप देख लो भी यह अपनीशिंग और इसके बाद एक कप है इसके बाद एक कप लगयाता है इसके अच्छा रेक्लेट करें इसको चेंग करेंगा इसके यहाँ है तुसरा हूँ है इसको चेंग करेंगा इसके फार की प्राक्ट इसे का रिफ्लेक्टर लाइट है इसके साथ जो मैं फिटिंग करूँआ है यह अपनी रिफ्लेक्टर लाइट की इसको पंपर खुलना पड़ता है वाइट खुलना पड़ता है इसका इसको चेंग करेंगा इसको बाहर से ऐसे तीन पेज खोलें आप्यों जो मैंने निचे नेचे निचे वह बाहर आगया है वह ने खोड़ा बंपर को बाहर की प्रप्र लाइट नेचा करेंगे यूह कर दो दो आ इस चाहर लगा दिया है जो फोला था नुद्द पूरा फिट कर गया मैं जो कि खाय को इसकी इंडिगेटर नियुक्तिर जाप कर दो आख जो आख तो बाई इसके अंदर जो कंपनी फिटिट लाइट है इसको चेंज गरेंगे इसमें लेडी डालेंगे है स्फोर की जीटी सीरीज मैसलिंग और यह नाय टाई की फोगलाइट में डालेंगे है इसमें हमने नाय टाईट लगाई है एचेट की और इसमें जीटी सीरीज मैसलिंग और फोगलाइट है भी फिट्मेंट हो चेंगे हर आजिजव को इसमें लगा जिया है इसमें अब टैकें पॉनाय। मैं जाए जाए काँ आट की